नमश्कार दोस्कों स्वागत है आप सभी का यूटीब चनल में दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है आपको फाइब मिनट्स में अपने बाइसेप मुशल को कैसे पॉंप कराना है जी हां दोस्तों मैं पीछले वीडियो में आपसे बताया था कि आप चाहे तो फाइब म कि और बाइसेप के मसल्स को पंप कर देंगा मिकाले थुड़ा सा रधानी देने वाली बात है कि कोई भी cих accent करने से पहले वार्मब एक्ससाइज करना जिथना अच्छा आप वार्मब कीजिएगा उतन greater Consistency शाइजाती होगी इसलिए सबसे पहले और आये दुस्तों हम लो कुछ तरही एक्सरसाइज कम से कम थर्टी या फोर्टी टाइम्स आपको फॉर्पॉंप करना है इससे आपको क्या होगा कि आपके लेग में आपके ओबर ओल बॉडी में स्ट्रेंथ हाएगा इसमें सांसों का बहुत अच्छा एक्सरसाइज होता है जानते हैं दोस्तों कि जितना अच्छा से आपको प्रेदिंग के एक्सरसाइज होगा उतने ज्यादे आपके बॉडी में पावर उतना ही ज्यादा आएगा उतना ही अच्छाई श्ट्रेंथ यह है जम्पिंग जैक एक्सरसाइज सो कई तरीका से किया जाता है यह बिग्र्स एक्सराइज हो गया देख रहे हैं आपकी सांसों का स्पीड जो है कितना फास्ट हो जोता है अब इसके बाद हम लोग रसी जंप करेंगे तो इतना अच्छा वर्मपेट कीजिएगा अफ mismos कोयवी एक्सराइज को परफॉर्म कर लीजिए तो आपको पांस से लेकर दस मिनट दस मिनट ठीक है 100 जो रसी जंप है मिनमम लगाईगे गा दोस्तों मेरा एक नेक्स्ट वीडियो भी आने वाला है कि यदि डेली 100 रसी जंप लगाते हैं थ्री टाइम या फोर टाइम तो 30 डेज में आपको क्या इफ्रेक्ट आपके बाड़ी पड़ता है वो इस वीडियो मैं कि दोस्तों एता रसी जंप जो कि आपने देखा कि 100 टाइम्स में रसी जंप लगाया है सबसे पहले आपको जंपिंग जैक एक्सराइज करना था उसके बाद रसी जंप यदि आपके पास रसी नहीं है तो उस समय आपको क्या करना है उस समय यदि रसी नहीं है तो आपको नॉर्मली बस यूं खड़े है तो यह हो गया हमारा कुछ वार्म पिक्षर साइज अब हम थोड़ा सा पूश्प करेंगे और पूश्प करने के बाद हम लोग आपको बताएंगे हम कि 5 मिनिट में बाइसे को कैसे क्या जाए तो अज सबसे पहले हम लोग नॉर्मल पूश्प करेंगे यू अपनी हाथों को लेव लाना है थोड़ा सोल्डर से पीछे ओके और ऐसे ऐसे नहीं करना है ठीक है ऐसे गर्दम कोई ऐसे या ऐसे नहीं करना है नॉर्मल हो जाना है अजयादा स्पीड में भी नहीं है यह होगा हमारा जोड़ा पूश्प को जाने के बाइब जैसे कि मैं बता हूं कि बाइसे पेक्साइज कर रहे हैं या अजयादा है दो उसके बाइब की है इस्ताइब करना है इनको करना है इनको ज़रूर सर जरूर करना है ट्र rapping शेप या बाइशेप एक्साइज करने से पहले तो सबसेपहले हम ने क To सबसे पहले तो आपको डायमंड की स्ट्राइल में इस तरह अपने हाथ को कर लेना है ठीक है उसके बाद यूं हो जाना है और यह अब देख सकते हैं कितना अच्छा असर पड़ता है है कितना अच्छा प्रैशिप निकल गया आता है कि हमारा डामन इसके बाद हम बैस्ट कुछ आप करेंगे जैसा कि बाईस्ट के लिए हमने पहली बताया कि आपको अध्कों हाथ को ऐसे नहीं ऐसे नॉर्मल पुछब के लिए हाथ को हम लोग ऐसे करते हैं दायमेंड को के लिए शॉरी बाइसे पूशप के लिए हम लोग इस तरह हाथ को कर देंगे और ऐसे खरके अपने आपको जमीन पर लाएंगे जैसा के पीछले वीडियो में भी मैं बाइसे पूशप मार के बताया था एक और चीज है कई मेरे वीवर ये सवाल किये थ जो बाइसे पूशप मार रहे हैं थोड़ी कटना ही होती है तो इसको कुछ इसका इजी भी बताया जाए कि हम अधिक अधिक मार सकें और थाकि बाइशप कुशप मारने का भी इस टेंट हमारा बढ़ सकें तो आज हम बताएंगे आज की वीडियो में सबसे पहले आपको क्या करना है या थोड़ा उचा सा चीम लेना है इतना है ऐस्के उपर हाथ को यह रख देना उसके बाद यह एक्सरसाइज मारना है फिलाल मेरे पास देखते हैं क्या चीज़ है आए देखते हैं यह तो डंबल हो गया आए देखते हैं कुछ जुगार यस यहां पर है आपको यह उंचा सची हमको मिल गया है ओके चलते हैं कि यह देखें को रख लेना है और यहां पर हमको अपने हाथ को यह रख लेना है और इस तरह हो जाना है वाव अब हम और अच्छे से बाइशे पुशक को परफॉर्म कर सकते हैं करने के बाद थोड़ा सावारे वाइशेप में इस का साइस थोड़ा सा ओंप किया है अब इसको हम कुछ दंबल की मदब से जैसे हमने यहां पर दंबल रखे हुए हैं यह त्टेन केजी का है और यह जो है 5 kg का डंबल है इन दोनों डंबल की मदब से हम परफॉर्म करेंगे यदि आपके पास डंबल नहीं है तो आप इंट ले सकते हो और इंट को लेका भी एक्सरसाइज को कर सकते हो वेट बढ़ाना है तो डबल इंट ले लिजिए ट्रिपल इंट ले लिजिए इ डे लिजिए टो अब बाइशेब को पंप कराते हैं जो हमार अज में वीडि ο अटता कि अज हमारे वीडियो का थीम है ऐट को मना honest करेंगा यह हम दिखते हैं सबसे पहले आपको नॉर्मल घंबल लेना है यह आपको नॉर्मल बेसिक जो बाइशेब की सरसाइजिस है उनको को परफॉर्म करनी है यूं यूं करते रहे हैं इसके बाद ज्यादर रेशनी लेना है दोनों डंबल को एक साथ अब मैं जब भूल्ड करना है आपको होल्ड करना है होल्ड हो गया अप डाउन होल्ड बस इतना पर अप डाउन अप डाउन अप डाउन देख रहे हैं आप कितना जवर्दस्त असर कर रहा है यह थोड़ी दर किजिए टेन टाइम्स उसके बाद नीचे अप अब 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 टेन टाइम्स को करना है अब अब फुल किजिए जब तक फट ने लाए यह बाइशेप पुरा फट ने लाए यह हुआ हमारा छोटा सा ब्याज बाइशेप के लिए अभी पूरा पंपने किया है अब हम पंप कराएंगे लेंगे थोड़ा सा वीट बढ़ाएंगे यह आगे हमारा 10 kg देखिए दोनों डंबल को एक साथ यूँ अब डाउं अब सिंगल है अब हमको क्या करना है इस तरह से इस पोजिशन में आ जाना है एक इस पोजिशन में और आप जाओं देर कितना अच्छा असर पढ़ रहा है बाईशेप पे यूँ भी दे सकते इस एंगल से भी आशेप कितना असर पढ़ रहा है आपको इंटना डाउं जाना है दोस्तों आपने देख लिया यह बाईशेप कुछ थखाने वाद एक्सरसाइज और यह नहीं सकता है यह मतद से आप अपने बाईशेप को फुली पंप करा सकते हैं देख सकते हैं कितना अच्छे से यह पंप हुआ है देखिए देखिए यह च्छोटा सा क्याप निकलकर आगया है देखिए देखिए यह हमारा पाईशेप कमकी है इसको फोला सा और मेनट पर देते हैं यह और नया तरीका बजा जाएते हैं अपने हाथ को ऐसे कर लेना है और एक हाथ को यह देख रहा है इतना अच्छे से पाईशेप का मसल्स निकलके आ रहा है फिर लुक्त करेंगा अब आप देख सकते हो अब भाईशेप का मशल्स जो है इतना ब्रिट किया है इतना पांप किया है अब देख सकते हैं वीडियो को एक बाद बैक करके बाईशेप को देख लेजिए और आफ्रेशाइज इस बाईशेप को देखिए कितना जवर्दस्त ही पॉम्प किया है तो आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नहीं जानखरी के साथ जानगे बाइब